के पाठ्यक्रम के अनुसार बारहवीं कक्षा के पाठ्य पुस्तक आरोह से यह पाठ पंद्रह आप सबके सामने पेश है। इस पाठ को समझने से पहले इस भाग में पाठ से संबंधित लेखक का जीवन परिचय हम पढ़ेंगे। लेखक का नाम है विष्णु खरे। लेखक का जन्म सन 1940 में हुआ छिंदवाड़ा में, छिंदवाड़ा जो कि मध्य प्रदेश में है। प्रमुख रचनाएँ हैं इनकी। प्रमुख रचनाओं से मतलब कि इन्होंने अपने जीवन काल में जितनी भी रचनाएँ लिखी हैं, उनमें से जो प्रमुख हैं, जिनकी वजह से ये प्रसिद्ध हुए हैं और वो रचनाएँ भी साथ में प्रसिद्ध हुई हैं तो उन प्रमुख रचनाओं को यहाँ पर बताया जा रहा है। एक गैर रूमानी समय में खुद अपनी आँख से सबकी आवाज़ के पर्दे में पिछला बाकी, ये सारे कविता संग्रह हैं। ये सिर्फ़ कविता नहीं, कविता संग्रह हैं। अगर इनमें से किसी एक संग्रह का नाम लूँ, जैसा कि पिछला बाकी तो पिछला बाकी संग्रह का नाम है। इस पुस्तक में, इस संग्रह में और अन्य कई कविताएँ शामिल हैं। तो ये सिर्फ़ एक कविता नहीं है, कविता संग्रह है ये। आलोचना की पहली किताब, ये एक आलोचना है। सिनेमा पढ़ने के तरीके, ये सिने आलोचना है। मरु प्रदेश और अन्य कविताएँ टी एस इलियट के बारे में है। यह चाकू समय, अंतिला योजेफ, कालेवाला फिनलैंड का राष्ट्रकाव्य है जो कि अनुवाद किया गया है, यानी किसी और भाषा में ये लिखा हुआ है, इन्होंने दूसरी भाषा में इसका अनुवाद करके इस रचना को पेश किया है। इनको प्रमुख जो पुरस्कार मिले हैं वो ये हैं कि रघुवा, रघुवीर सहाय सम्मान मिला है इन्हें, हिंदी अकादमी दिल्ली का सम्मान है, शिखर सम्मान, मैथिली शरण गुप्त सम्मान, फिनलैंड का राष्ट्रीय सम्मान Knight of the Order of the White Rose. ये प्रमुख पुरस्कार इनको अपने जीवन काल में अपनी रचनाओं की वजह से मिले हैं। अब एक वक्तव्य यहाँ पे पेश किया गया है जो लेखक के व्यक्तित्व को प्रकट करता है, जो कि कहता है, हर कलाकृति जितनी वह पढ़ी जाती है, सुनाई या दिखाई देती है, उससे कहीं ज़्यादा होती है और फिल्म को लेकर शायद ये कुछ अधिक सत्य है। इसका कहने का मतलब ये है कि जितने भी कलाकार हुए हैं, चाहे वो अपनी कला को किसी भी फॉर्म में दिखा रहे हों, उसी तरीके से अगर हम किसी भी साहित्य को पढ़ते हैं तो वो साहित्य जितना हम उसको पढ़ पाते हैं और समझ पाते हैं, उससे ज़्यादा वो गहराई लिया हुआ होता है और सच्चाइयों को प्रकट करता है। और इन सब मामलों में फ़िल्म को अगर ले लिया जाए तो फ़िल्म जो है इन सबसे आगे बढ़कर है, वो कुछ ज़्यादा ही सत्य रूप को प्रकट करने में सक्षम है, क्योंकि फ़िल्म जो होती है वो एक तरीके से चीज़ों को दिखाती भी है, सुनाती भी है और सत्य सत्य को प्रकट करने में अहम भूमिका निभाने में कामयाब भी होती है। अब यहाँ लेखक के विषय में जानकारी दी जा रही है। समकालीन हिंदी कविता और आलोचना में हिंदी कविता का एक रूप है समकालीन हिंदी कविता और आलोचना, यानी कोई ऐसी रचना जो किसी और ने लिखी हो और कोई दूसरा लेखक उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू अगर पेश कर रहा हो और उस पर एक रचना तैयार करे, उसे आलोचना कहते हैं। आलोचना नकारात्मक भी हो सकती है और सकारात्मक भी हो सकती है। तो इस क्षेत्र में ये जो लेखक हैं विष्णु खरे जी, इनमें एक इनका विशिष्ट हस्ताक्षर है। हस्ताक्षर से यहाँ मतलब साइन से नहीं, यहाँ पर हस्ताक्षर का मतलब पहचान से है, यानी कि इन क्षेत्रों में, रचना के इन क्षेत्रों में इनकी एक विशिष्ट पहचान है। उन्होंने हिंदी जगत को अत्यंत गहरी और विचारपरक कविताएँ दी हैं, यानी ऐसी कविताएँ जो बहुत गहरी सोच वाली हों और अच्छा जो संदेश दे जाती हों, ऐसी कविताएँ इन्होंने हिंदी साहित्य को दी हैं। तो साथ ही बेबाक आलोचनात्मक तो साथ ही बेबाक आलोचनात्मक लेख भी इन्होंने दिए हैं। बेबाक आलोचनात्मक, आलोचना यानी वही व्यक्ति कर सकता है जो बेबाक है, जिसको कोई भी चीज़ डरा ना सके और रोक ना सके, तभी कोई व्यक्ति जो है किसी विषय में अपनी बेहतरीन जो उसकी उससे संबंधित विचार हैं प्रकट कर सकता है, आलोचना वही कर सकता है। तो बेबाक आलोचना के लिए भी वो जाने जाते हैं। विश्व साहित्य का गहन अध्ययन उनके रचनात्मक और आलोचनात्मक लेखन में पूरी रंगत के साथ दिखलाई पड़ता है। विश्व सिनेमा के भी वे गहरे जानकार हैं और पिछले कई वर्षों से लगातार सिनेमा की विधा पर गंभीर लेखन करते रहे हैं। जो स्क्रिप्ट राइटिंग होती है वो भी इन्होंने की है। 1971 से तिहत्तर के अपने विदेश प्रवास, विदेश प्रवास मतलब यहाँ भारत में रहने वाले थे, लेकिन जब उन्होंने प्रवास किया विदेश में तो 1971 और तिहत्तर के बीच की बात है कि इन्होंने अपने विदेश प्रवास के दरमियान उन्होंने तत्कालीन चेकोस्लोवाकिया की राजधानी प्राग के प्रतिष्ठित फिल्म क्लब की सदस्यता प्राप्त करके संसार भर की सैकड़ों उत्कृष्ट फिल्में इन्होंने देखी। यहाँ से सिनेमा लेखन को वैचारिक गरिमा और गंभीरता देने का उनका सफ़र शुरू हुआ और जब इस तरीके का उन्होंने सदस्यता पाकर कई फिल्में देखी तो वहीं से उन्होंने सिनेमा लेखन की शुरुआत की और सिनेमा लेखन में जो गंभीरता उन्होंने अपने लेखन से दी वो इन्हीं से शुरू होता है। वैचारिक गरिमा और गंभीरता देने का सफ़र यहीं से शुरू होता है। Dinmaan, Navbharat Times, the Pioneer, the Hindustan, Jansatta, Dainik Bhaskar, Hans, Kathadesh जैसी पत्र पत्रिकाओं, ये सारे न्यूज़पेपर्स हैं, मैगजीन्स हैं, उनमें उनका सिनेमा विषयक लेखन प्रकाशित होता रहता था। वे उन विशेषज्ञों में से हैं जिन्होंने फिल्म को समाज, समय और विचारधारा के आलोक में देखा तथा इतिहास, संगीत, अभिनय, निर्देशन की बारीकियों के सिलसिले में उसका विश्लेषण भी किया। अपने लेखन के द्वारा उन्होंने हिंदी के उस अभाव को थोड़ा भरने में सफलता पाई है, जिसके बारे में अपनी एक किताब की भूमिका में वो लिखते भी हैं कि यह ठीक है कि अब भारत में भी सिनेमा के महत्व और शास्त्रीयता को पहचान लिया गया है और उसके सिद्धांतकार भी उभर आए हैं। लेकिन दुर्भाग्यवश जितना गंभीर काम हमारे सिनेमा पर यूरोप, अमेरिका में हो रहा है, उसका शायद शतांश भी हमारे यहाँ नहीं है। हिंदी में सिनेमा के सिद्धांतों पर शायद ही कोई अच्छी मूल पुस्तक हो। हमारा लगभग पूरा समाज अभी भी सिनेमा जाने या देखने को एक हल्के अपराध की तरह देखता है। लेखक के कहने का मतलब है कि जब उन्होंने सिनेमा लेखन शुरू किया तो सिनेमा में भी इतने गंभीर विचार, यानी फ़िल्मों की जो कहानियाँ हैं वो भी उनमें भी कोई गंभीरता नहीं होती थी। उन्होंने लेखन जब सिनेमा लेखन शुरू किया तो उन्होंने उस लेखन में गंभीरता लानी शुरू की, विचार, ऊँचे विचार लाने शुरू किए। और साथ ही वो एक पुस्तक की भूमिका में ये बताते हुए कि आज भी भारत में जो है सिनेमा को देखना एक हल्के से अपराध की तरफ़ देखा, तरह देखा जाता है। यानी आप भी देखेंगे समाज में या फिर पहले हम अपने माता पिता से भी कहानियाँ सुन सकते हैं कि पहले फ़िल्में कहानियाँ, फ़िल्में देखना जो है कितनी बुरी बात मानी जाती थी, बच्चे के बगड़ने की, बिगड़ने की एक शुरुआत सी मानी जाती थी। तो वो एक हल्का अपराध उसी अर्थ में यहाँ पर लेखक बताना चाह रहे हैं। अब यहाँ पर पाठ से संबंधित लेखक ने जो अपने विचार प्रस्तुत किए हैं पाठ के माध्यम से, वो यहाँ उसकी एक संक्षिप्त जानकारी हमें मिलेगी। विश्व सिनेमा विश्व साहित्य के समानांतर फल फूल रहा है। यानी जिस तरीके से विश्व स्तर पर जो हमारा साहित्य जो साहित्य होता है, जैसे वो पनप रहा है, वैसे ही अब जो विश्व के स्तर पर सिनेमा है वो भी उसी तरीके से फल फूल रहा है। दो महायुद्धों के बाद भी दहशत, नवस्वतंत्र देशों का नैतिक भूगोल, औपनिवेशिक दासता का मानसिक अवक्षेपण, विश्व सिनेमा जिस कौशल से ये विषय लगातार बिंबित करता रहा है, उसके विकास में Charlie Chaplin नामक महान अभिनेता का बड़ा योगदान है। इसलिए Charlie Chaplin yani hum sab नामक पाठ इस महान अभिनेता के भीतर के इंसान को जानने का अवसर देता है। यानी ये पाठ जिसका शीर्षक है Charlie Chaplin yani hum sab, इसके माध्यम से लेखक हमें बताना चाहेंगे कि Charlie Chaplin के अंदर जो एक बेहतरीन इंसान बसता था, उसको जानना हर किसी ने गवारा नहीं समझा, हर कोई जानता भी नहीं था और ना ही जानने की कोशिश भी की गई होगी। तो इसका, इस पाठ के माध्यम से हम उसी विषय को जानेंगे। साधारण की अपार धारणा क्षमता और उसके धुआंते नायकत्व को अपने ढंग से Charlie Chaplin से जुड़े नाटक और फ़िल्में पकड़ते रहे हैं। अपने यहाँ राज कपूर की आवारा, श्री 420, अनाड़ी और मेरा नाम जोकर आदि फ़िल्में भी जिस तरह के भोले सड़क छाप की त्रासद कामद गाथा रचती है, वह भी Charlie Chaplin का ही प्रभाव है। यानी बाहरी व्यक्तित्व के आधार पर व्यक्ति को आंकना ये किसी भी तरह से सही नहीं होता। आंतरिक रूप से व्यक्ति कैसा है वो जानना ज़रूरी होता है। और Charlie Chaplin की जैसी भूमिका लोगों ने जानी है, ज़रूरी नहीं कि उनका व्यक्तित्व भी वैसा ही हो असल में, और इस पाठ के माध्यम से वही जाना जाएगा। हास्य फिल्मों के महान अभिनेता और निर्देशक Charlie Chaplin पर लिखे गए इस पाठ में लेखक ने चार्ली के कला कर्म की कुछ मूलभूत विशेषताओं को रेखांकित किया है। करुणा और हास्य के तत्वों का सामंजस्य उनकी दृष्टि में चार्लिन की सबसे बड़ी विशेषता रही है। यानी वो अपने जो अपना, जो उनकी कला थी, कौशल था, अपने जो भूमिका निभाते थे एक नायक की सिनेमा में, जो कि हास्य रूप में दिखाते थे, वो एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में उनको उसी स्तर पर जाना जाता है। लेकिन उनका वास्तविक जो व्यक्तित्व है और व्यवहार है वो क्या है, वो पाठ में हमें देखने को मिलेगा, जो लेखक यहाँ बता रहे हैं। तो वो बता रहे कि जहाँ सिद्धांत और रचना दोनों स्तरों पर हास्य और करुणा के मेल की कोई परंपरा नहीं रही है, Charlie Chaplin की लोकप्रियता यह तय करती है कि कला स्वतंत्र होती है, बंधती नहीं। एक से एक हास्य कलाकार हुए, पर वे चैपलिन की तरह हर देश, हर उम्र और हर स्तर के दर्शकों की पसंद नहीं बन पाए। इसका कारण शायद यह है कि चार्ली ही वह शख्सियत हो सकता है जिस जिनमें सबको अपनी छवि दिखती है, वे किसी भी संस्कृति को विदेशी नहीं लगते हैं। ये पूरा पाठ Charlie Chaplin के इसी जादू की व्याख्या का एक प्रयास है। पंद्रह Charlie Chaplin yani hum sab। जैसा कि हमने पिछले भाग में लेखक का जीवन परिचय पढ़ा और उसमें पाठ से संबंधित एक संक्षिप्त जानकारी जो ली, उसके अंतर्गत हमें यह पता चला कि इस पाठ में Charlie Chaplin के विषय में बताया जाएगा और कि किस तरीके से जो उनका बाहरी व्यक्तित्व जो उनके कौशल को प्रदर्शित करता था, लेकिन उनका आंतरिक आंतरिक व्यक्तित्व जो है वो कैसा है और उनको व्यक्तिगत रूप से जाना जाएगा इस पाठ में। और किस तरीके से Charlie Chaplin का जो व्यक्तित्व था वो उससे हर व्यक्ति अपने आप को जोड़ कर देखता था। तो इस पाठ में हम यही जानेंगे Charlie Chaplin के विषय में। शुरू करते हैं। पाठ है पन, पाठ पंद्रह, Charlie Chaplin yani hum sab। यदि यह वर्ष चैपलिन की जन्मशती का ना होता तो भी चैपलिन के जीवन का एक महत्वपूर्ण वर्ष होता, क्योंकि आज उनकी पहली फिल्म मेकिंग ए लिविंग के पिछहत्तर वर्ष पूरे होते हैं। पौन शताब्दी से चैपलिन की कला दुनिया के सामने है और पांच पीढ़ियों को मुग्ध कर चुकी है। मुग्ध मतलब कि उनकी कला से हर कोई जो है वो आकर्षित होता है, उनसे इम्प्रेस्ड है और उनको बेहतरीन कलाकार मानता है और उनको हर कोई जानता है। इसलिए उनकी उनकी इस कला को पांच पीढ़ियों ने जाना है, देखा है और उनको पसंद करता है, मुग्ध हो जाता है उसमें। समय, भूगोल और संस्कृतियों की सीमाओं से खिलवाड़ करता हुआ चार्ली समय, भूगोल और संस्कृतियों की सीमाओं से कैसे Charlie Chaplin किस देश में रहते थे, कैसा रहन सहन था, कैसी भाषा थी उनकी, सभी जानते हैं। तो उस हिसाब से समय कैसा चल रहा है, समय यानी कि चाहे बच्चे हों, चाहे बूढ़े हों, चाहे जवान हों, चाहे कैसा भी समय के व्यक्तित्व जो है उनको हर प्रकार का व्यक्तित्व जो है उन्हें पसंद करता था। भूगोल भूगोल के अर्थ से चाहे वो किसी भी देश का व्यक्ति हो, उनको ज़रूरी नहीं कि जैसे भारत का कोई कलाकार है तो उन्हें भारत के ही लोग पसंद करेंगे, ऐसा नहीं। Charlie Chaplin जिस भूगोल से संबंधित थे उससे परे भी उनको हर भूगोल का व्यक्तित्व और व्यक्ति उन्हें पसंद करता था। और संस्कृतियाँ संस्कृतियाँ भी जो हैं उसी समान अलग अलग संस्कृति के लोग भी उन्हें पसंद करते थे। इन सब की सीमाओं से खिलवाड़ करता हुआ खिलवाड़ करता हुआ यानी इन सारी सीमाओं को पार करता हुआ हर कोई Charlie Chaplin को और उनकी कला को प्रेम करता था, उनको पसंद करता था। उनकी सी, सीमाओं से खिलवाड़ करता हुआ चार्ली आज भारत के लाखों बच्चों को हंसा रहा है, जो उसे अपने बुढ़ापे तक याद रखेंगे। पश्चिम में तो बार बार चार्ली का पुनर्जीवन होता ही है। विकासशील विकासशील मतलब जो देश अभी विकास कर रहे हैं। विकासशील दुनिया में जैसे जैसे टेलीविज़न और वीडियो का प्रसार हो रहा है, एक बहुत बड़ा दर्शक वर्ग नए सिरे से चार्ली को घड़ी सुधारते या जूते खाने की कोशिश करते हुए देख रहा है। घड़ी सुधारते जूते खाने या ये उनकी कला से संबंधित है, जो अपनी कला का प्रदर्शन वो टीवी स्क्रीन पर करते हुए दिखते हैं और यही देखकर जो है प्रत्येक वर्ग का व्यक्ति उनको और उनकी कला को देखकर कला को देखकर हंसता है, मुस्कुराता है और खुश होता है और उनसे आकर्षित होता है। चैपलिन की ऐसी कुछ फ़िल्में या इस्तेमाल ना की गई रीलें भी मिली हैं जिनके बारे में कोई जानता नहीं था। अभी चैपलिन पर करीब पचास वर्षों तक काफ़ी कुछ कहा जाएगा। उनकी फ़िल्में भावनाओं पर टिकी हैं। भावनाएँ मतलब जो लोगों के इमोशंस होते हैं उनको प्रकट करने में बहुत सहायक है और बहुत ही सरलता से लोगों की भावनाओं को वो प्रकट करती है उनकी फ़िल्में। बुद्धि पर नहीं, यानी दिमागी चीज़ पर उनकी फ़िल्में आधारित नहीं होती हैं, लोगों के इमोशंस को ध्यान में रखते हुए उनकी कला प्रदर्शित होती है। Metropolis, the cabinet of doctor Caligari, the Revenant Seal, last year in Marienbad, the sacrifice जैसी फ़िल्में दर्शक से एक उच्चतर एहसास की मांग करती हैं। चैपलिन का चमत्कार यही है कि उनकी फ़िल्मों को पागल खाने के मरीजों, विकल मस्तिष्क लोगों से लेकर आइंस्टाइन जैसे महान प्रतिभा वाले व्यक्तित्व तक नहीं, कहीं एक स्तर पर और कहीं सूक्ष्मतम रसास्वादन, सूक्ष्मतम यानी जो सबसे कम भी उसको महसूस करते हुए उसका आनंद लेना चाह रहे हैं, वहाँ तक के साथ भी देख सकते हैं। यानी प्रत्येक वर्ग उसको देखने में सफल हो सकता है। जैसे कई बार आप देख सकते हैं, कह सकते हैं कि ये फ़िल्में बच्चों के लायक नहीं है, बच्चों को नहीं देखना चाहिए, या फिर बड़े बूढ़ों के लायक नहीं है, उनको नहीं देखना चाहिए, या मानसिक रूप से जो कमज़ोर हैं उनको नहीं देख सकते, वो समझ नहीं पाएँगे। पर Charlie Chaplin जो है, उनकी कला जो है लोगों को हंसाती थी और एक गहरे एहसास को आ, सामने लाने में कामयाब होती थी। तो इसलिए प्रत्येक वर्ग जो है उसको और उनकी कला को देखने के काबिल होता था, सक्षम होता था। चैपलिन ने न सिर्फ फ़िल्म कला को लोकतांत्रिक बनाया, बल्कि दर्शकों की वर्ग तथा वर्ण व्यवस्था को भी तोड़ा। यह अकारण नहीं है कि जो भी व्यक्ति, समूह या तंत्र गैर बराबरी नहीं मिटाना चाहता, वह अन्य संस्थाओं के अलावा चैपलिन की फ़िल्मों पर भी हमला करता है। चैपलिन भीड़ का वह बच्चा है जो इशारे से बतला लेता है कि राजा भी उतना ही नंगा है जितना मैं हूँ, और भीड़ हंस देती है। कोई भी शासक या तंत्र जनता का अपने ऊपर हंसना पसंद नहीं करती। एक परित्यक्ता यानी छोड़ा हुआ, दूसरे दर्जे की स्टेज अभिनेत्री का बेटा होना, बाद में भयावह गरीबी और माँ के पागलपन से संघर्ष करना, साम्राज्य, औद्योगिक क्रांति, पूंजीवादी तथा सामंतशाही से मगरूर एक समाज द्वारा दुरदुराया जाना, इन सबसे चैपलिन को वे जीवन मूल्य मिले जो करोड़पति हो जाने के बावजूद तक अंत तक उनमें रहे। अपनी नानी की तरफ़ से चैपलिन खानाबदोशों से जुड़े हुए थे और यह एक सुदूर रूमानी संभावना बनी हुई है कि शायद उस खानाबदोश औरत में भारतीयता रही हो, क्योंकि यूरोप के जिप्सी भारत से ही आए थे और अपने पिता की तरफ़ से वे यहूदी वंशी थे। यानी जो माँ थी उनकी वो खानाबदोश थी और पिता यहूदी वंशी थे। तो इस तरीके से उनमें भारतीय खून भी है, ये भी माना जाता है, और पिता यहूदी वंशी थे। इन जटिल परिस्थितियों ने चार्ली को हमेशा एक बाहरी घुमंतु चरित्र बना दिया था और इस तरीके से जो उनका एक व्यक्तित्व निर्माण किस तरीके से हुआ है, उनका बैकग्राउंड क्या था, वो सब यहाँ पर बताया जा रहा है Charlie Chaplin से संबंधित। इन जटिल परिस्थितियों ने चार्ली को हमेशा एक बाहरी घुमंतु चरित्र बना दिया। वे कभी मध्यवर्गीय यानी जिसे मिडिल क्लास कहते हैं लोग, बुजुर्वा, बुर्जुआ या उच्च वर्गीय जीवन मूल्यों मूल्य ना अपना सके। वो एक मध्यवर्गीय थे और उन्होंने कभी भी उच्च वर्गीय जीवन मूल्य को अपना नहीं पाए थे। यदि उन्होंने अपनी फ़िल्मों में अपनी प्रिय छवि ट्रैम्प, बद्दू, खानाबदोश, आवारागर्द की प्रस्तुत की है, जो उसके कारण उनके अवचेतन तक पहुँचते हैं। चार्ली पर कई फ़िल्में फ़िल्म समीक्षकों ने नहीं, फ़िल्म कला के उस्तादों और मानविकी के विद्वानों ने सिर धुने हैं और उन्हें नेति नेति कहते हुए ही कहते हुए भी यह मानना पड़ा। यानी चार्ली ने जो अपनी कला का प्रदर्शन सिनेमा में दिखाए हैं, उससे बड़े बड़े जो समीक्षक हैं, समीक्षा करने वाले, यानी आप कोई काम करते हैं और बड़े बड़े विद्वान जो हैं उसकी जाँच करते हुए उसमें क्या गलत हुआ है, क्या सही हुआ है, ये बतलाने का प्रयास करते हैं, वो समीक्षा होती है और आलोचना होती है। उस तरीके से चार्ली पर इस तरीके के कई प्रयास किए गए हैं, लेकिन बड़े बड़े मानविकों ने, विद्वानों ने और जो फ़िल्म कला के उस्ताद हैं बड़ी बड़ी पहुँची हुई चीज़ें जो हैं, उन्होंने उन पर अपनी समीक्षा प्रस्तुत करनी चाहिए और उन्होंने आखिर में ये मान लिया कि चार्ली जो है कोई बहुत बड़ी पहुँची चीज़ है। अब उन्होंने ये मान लिया था कि चार्ली पर कुछ नया लिखना कठिन होता जा रहा है। दरअसल सिद्धांत कला को जन्म नहीं देते। कला स्वयं अपने सिद्धांत या तो लेकर आती है या बाद में उन्हें गढ़ना पड़ता है। कहने का मतलब ये है, जो कला होती है वो दैवीय होती है, यानी कला के लिए सिद्धांत नहीं बनाए जा सकते, नियम या रूल्स नहीं बनाए जा सकते। जिसके पास कला है वो स्वतंत्र होकर ही अपनी कला को प्रकट करता है। तो कहने का यहाँ पर ये मतलब है कि सिद्धांत जो है वो कला को जन्म नहीं देता। कला जिसके पास होती है वो अपने लिए सिद्धांत खुद बना लेता है और बाद में उन्हें गढ़ना पड़ता है। जो करोड़ों लोग चार्ली को देखकर अपने देखकर अपने पेट दुखा लेते हैं, पेट दुखा लेते हैं यानी हंस हंस कर अपने पेट में पेट दुख जाना। तो चार्ली अपने कौशल से लोगों को हंसाते थे। तो कहा जा रहा है कि जो करोड़ों लोग चार्ली को देखकर अपने पेट दुखा लेते हैं और उन्हें मेल ऑटिंगर या जेम्स एजी की बेहद सारगर्भित सारगर्भित जो गंभीर विचार लिए हुए होते हैं, समीक्षाओं से उनका क्या लेना देना। यानी एक तरफ जहाँ चार्ली अपने कौशल से, अपनी कला से कला से लोगों को हंसा रहे हैं और उस तरफ दूसरी तरफ जहाँ हमें गहरे विचारों वाला जो विषय देखने को मिल रहा है तो लोग हंसना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इस ऐसी सिचुएशन में, ऐसी परिस्थिति में सारगर्भित जो समीक्षाएँ हैं उसका वहाँ पर क्या लेना देना। वे चार्ली को समय और भूगोल से काट कर देखते हैं, यानी ऐसा नहीं कहा जा सकता कि चार्ली ने जो अपना कौशल दिखाया है वो सिर्फ एक समय तक ही चलेगा या फिर सिर्फ एक ही देश में उसको देखा जाएगा और पसंद किया जाएगा। तो वे चार्ली को समय और भूगोल से काट कर देखते हैं और जो देखते हैं उसकी ताकत अब जब तक ज्यों की त्यों बनी हुई है। ये कहना कि वे चार्ली में खुद को देखते हैं दूर की कौड़ी लाना है, लेकिन बेशक जैसा चार्ली वे देखते हैं वह उन्हें जानना पहचाना लगता है। जिस मुसीबत में वह अपने को हर दसवें सेकंड में डाल देता है वह सुपरिचित लगती है। अपने को नहीं, लेकिन वह अपने किसी परिचित या देखे हुए को चार्ली मानने लगते हैं। कला में बेहतर क्या है, बुद्धि को प्रेरित करने वाली भावना या भावना को उकसाने वाली बुद्धि।
यानी कहते हैं, कहा जा रहा है कि अपने को नहीं लेकिन वो अपने किसी परिचित या देखे हुए को चार्ली मानने लगते हैं। कला में बेहतर क्या है? यानी जो कला है, जो एक बहुत बहुत पहुँची हुई चीज़ होती है, जो हर किसी के पास नहीं होती, तो कला में और भी उससे बेहतर चीज़ क्या होती है? बुद्धि को प्रेरित करने वाली, यानी कि आपकी बुद्धि को जो आकर्षित कर रही है अपनी तरफ, अपनी कला को माध्यम से, या फिर भावना या भावना को उकसाने वाली बुद्धि, या आपकी भावनाओं को ऊपर लाने वाली जो बुद्धि होती है वो आपको उकसाती है। यानी इनमें से बेहतर चीज़ क्या है कला में? उसने भावना को चुना और उसके कारण थे। बचपन की दो घटनाओं ने चैपलिन पर गहरा और स्थायी प्रभाव डाला था। एक बार जब वे बीमार थे तब उनकी माँ ने उन्हें ईसा मसीह का जीवन बाइबल से पढ़कर सुनाया था। ईसा के सूली पर चढ़ने के प्रकरण तक आते आते माँ और चार्ली दोनों रोने लगे थे। अपनी आत्मकथा में चैपलिन लिखते हैं, ओकले स्ट्रीट के तहखाने के उस अंधियारे कमरे में माँ ने मेरे सा, सामने संसार की वह सबसे दयालु ज्योति उजागर की जिसने साहित्य और नाट्य को उनके महानतम और समृद्धतम विषय दिए हैं, स्नेह, करुणा और मानवता। तो इस तरीके से जो चार्ली जी हैं, Charlie Chaplin हैं, वो अपनी कला में इमोशंस को ऊपर रखते हैं, भावनाओं को ऊपर रखते हैं और इस तरीके से अपनी कला का प्रदर्शन वो करते हैं। दूसरी घटना भी कम मार्मिक नहीं है, मार्मिक दुखपूर्ण है। बालक चार्ली उन दिनों एक ऐसे घर में रहता था जहाँ से कसाई खाना दूर नहीं था। वह रोज सैकड़ों जानवरों को वहाँ ले जाया जाता देखता था। एक बार एक भेड़ किसी तरह जान छुड़ाकर भाग निकली। उसे पकड़ने वाले उसका पीछा करते हुए कई बार फिसले, गिरे और पूरी सड़क पर ठहाके लगने लगे। आखिरकार उस गरीब जानवर को पकड़ लिया गया और उसे फिर कसाई के पास ले जाने लगे। तब चार्ली को एहसास हुआ कि उस भेड़ के साथ क्या होगा। वह रोता हुआ माँ के पास दौड़ा, उसे मार डालेंगे, उसे मार डालेंगे। बाद में चैपलिन ने अपनी आत्मकथा में लिखा, वसंत की वह बेलौस दोपहर और वह मजाकिया दौड़, मजाकिया दौड़ जो भेड़ भाग गई थी अपनी जान छुड़ाकर, उसके विषय में बोल रहे हैं कि कई दिनों तक मेरे साथ रही और मैं कई बार सोचता हूँ कि उस घटना ही ने तो कहीं मेरी भावी फिल्मों की भूमि तय नहीं कर दी थी। त्रासदी और हास्य उत्पादक तत्वों के सामंजस्य की। तो इस तरीके से Charlie Chaplin का जो व्यक्तित्व था वो कितना इमोशनल था, भावनाओं से ओतप्रोत था, इतनी गहन विचार रखने वाले और बहुत ही इमोशन लिए हुए, और इस तरीके से देखते हैं कि समाज में कितना दुख है, कितनी परेशानियाँ हैं, इसी के लिए वो अपनी कला से लोगों को हंसाया था, हंसाया करते थे कि जिससे लोग जो है कुछ वक्त के लिए ही सही लेकिन उनकी कला के माध्यम से ही वो कुछ देर के लिए हंस सके। और इस तरीके से उन्होंने बचपन से ही कई चीज़ों को नोटिस करना शुरू कर दिया था कि किस तरीके से लोगों के जीवन में परेशानियाँ हैं। भारतीय कला और सौंदर्य शास्त्र को कई रसों का पता है। भारतीय जो कला है और सौंदर्य शास्त्र जो है उसमें कई रसों का वर्णन है, जिसमें लोग व्यक्ति के भावनाओं का, जो उसके इमोशंस होते हैं उसका वर्णन होता है।
जिसके माध्यम से उन रसों को ध्यान रखकर उन इमोशंस को अपनी कला के साथ जोड़कर पेश किया जाता है और जो दर्शक होते हैं उससे अपने आप को जोड़कर उस कला का स्वाद लेते हैं। उनमें से कुछ रसों का किसी कलाकृति के साथ पाया जाना श्रेयस्कर भी माना गया है। जीवन में हर्ष यानी खुशी और विषाद आते रहते हैं। यह संसार की सारी सांस्कृतिक परंपराओं को मालूम है, लेकिन करुणा का हास्य में बदल जाना एक ऐसे रस सिद्धांत की मांग करता है जो भारतीय परंपराओं में नहीं मिलता। रामायण तथा महाभारत में जो हास्य है वह दूसरों पर है। यानी यहाँ पर अब बताया जा रहा है कि हास्य भी कई तरीके के हैं और एक करुणा होने के बाद हास्य का बन जाना, उसको जोड़कर किस तरीके से उन दोनों रसों का मिल जाना, किस बात के तहत ये बताया जा रहा है कि किस तरीके से Charlie Chaplin ने अपने जीवन में जिन जिन अनुभवों से वो गुजरे हैं, दुखी हुए हैं, उनको उन्होंने महसूस किया है। इसी के लिए उन्होंने लोगों को हंसाना शुरू किया। और हंसाना भी वो उस तरीके का हंसाना नहीं है जैसा कि हम रामायण और महाभारत में देखते हैं, जो किसी का मजाक उड़ाने के सेंस में हो या किसी की खिल्ली उड़ाने के सेंस में हो। यहाँ पर हंसाने का अर्थ है लोगों को खुश करने से, जो कि Charlie Chaplin किया करते थे। अब यहाँ पे वही उदाहरण दिया जा रहा है कि यहाँ हंसाने से मतलब वो नहीं है जो रामायण और महाभारत में दिखाया जाता है। रामायण तथा महाभारत में जो हास्य है वह दूसरों पर है। दूसरों पर कहने का मतलब यहाँ जहाँ लोगों की खिल्ली उड़ाई जाती है और अधिकांशतः वह पर संताप से प्रेरित है। जो करुणा है वो अक्सर सद व्यक्तियों के लिए और कभी कभार दुष्टों के लिए है। संस्कृत नाटकों में जो विदूषक हैं वह राज व्यक्तियों से कुछ बदतमीजियाँ भी अवश्य करता है, किंतु करुणा और हास्य का सामंजस्य उसमें भी नहीं है जो Charlie Chaplin में है। अपने ऊपर हंसने और दूसरों में वैसा ही मादा पैदा करने की शक्ति भारतीय विदूषक में कुछ कम ही नजर आती है। इसलिए भारत में चैपलिन के इतने व्यापक स्वीकार का एक अलग सौंदर्य शास्त्रीय महत्व तो है ही, भारतीय जनमानस पर उसके जो प्रभाव डाला होगा उसका पर्याप्त मूल्यांकन शायद अभी होने को है। यानी जो Charlie Chaplin ने किया है करुणा में करुणा में खो जाने के बाद लोगों को हंसाने का जो जिम्मा उन्होंने लिया वो यहाँ के कलाकारों में देखने को नहीं मिलता, जो यहाँ पर लेखक बता रहे हैं। और उसका मूल्यांकन कर पाना भी, मूल्यांकन मतलब कि उसकी खोजबीन करना कि ऐसा कैसे संभव है या ऐसा किस प्रकार से किया जाता है और कैसे किया गया, तो ये असंभव है ये सब करना। हास्य कब करुणा में बदल जाएगा और करुणा कब हास्य में परिवर्तित हो जाएगी, इसके पारंपरिक या सैद्धांतिक रूप से अपरिचित भारतीय जनता ने उस फिनोमेनन को यूँ स्वीकार किया जैसे बतख पा, बत्तख पानी को स्वीकारती है। किसी विदेशी कला सिद्धांत को इतने स्वाभाविक रूप से पचाने से अलग ही प्रश्न खड़े होते हैं और अंशतः एक तरह की कला की सार्वजनिकता को ही रेखांकित करते हैं।
किसी भी समाज में इन्हें गिने लोगों को अमिताभ बच्चन या दिलीप कुमार कहकर ताना दिया जाता है, लेकिन किसी भी व्यक्ति को परिस्थितियों का औचित्य देखते हुए चार्ली या जॉनी वॉकर कह दिया जाता है। यह स्वयं एक स्वीकार उक्ति है कि हमारे बीच नायक कम है, जबकि हर व्यक्ति दूसरे को कभी न कभी विदूषक समझता है। दरअसल दरअसल मनुष्य स्वयं ईश्वर या नियति का विदूषक, क्लाउन, जोकर या साइड किक है। यह कारण नहीं है कि महात्मा गांधी से Charlie Chaplin का खासा पुट था और गांधी तथा नेहरू दोनों ने कभी चार्ली का सानिध्य चाहा था। यानी गांधी जी और नेहरू जी ने भी कभी एक वक्त पर Charlie Chaplin का सानिध्य यानी उनके समीप रहना चाहा था, पसंद करना चाहा था कि वो भी उनका सामीप्य प्राप्त कर सकें। और कहने का मतलब यहाँ पर लेखक ये कह रहे हैं कि कभी कभार आप भी अपने समाज में देखोगे कि एक व्यंग्य के अर्थ में बड़े अमिताभ बच्चन बनने वाले हैं या लंबी लम, लंबा होने की बात पर किसी व्यक्ति को बोल दिया जाता है कि अमिताभ बच्चन है, दिलीप कुमार है, एक व्यंग्य के तौर पे। लेकिन कोई व्यक्ति अगर किसी को हंसाता है तो वो उसकी बड़ाई के अर्थ में Charlie Chaplin की संज्ञा या जॉनी वॉकर की संज्ञा दे दी जाती है, तो वो कहीं भी व्यंग्य रूप में नहीं आता है। Charlie Chaplin की ये भूमिका है लोगों के समक्ष। चार्ली के नितांत अभारतीय, अभारतीय यानी भारतीय नहीं थे वो, इसलिए अभारतीय। चार्ली के नितांत अभारतीय सौंदर्य शास्त्र की इतनी व्यापक स्वीकृति देखकर राज कपूर ने भारतीय फिल्मों का एक सबसे साहसिक प्रयोग किया था। आवारा सिर्फ दी ट्रैम्प का शब्द अनुवाद ही नहीं था, बल्कि चार्ली का भारतीयकरण ही था। भारतीयकरण मतलब Charlie Chaplin ने जो किया था उसको भारतीय रूप में प्रस्तुत करने का एक प्रयास किया गया था, इसीलिए उसे भारतीयकरण करना कहा जा रहा है। वह अच्छा ही था कि राज कपूर ने चैपलिन की नकल करने के आरोपों की परवाह नहीं की। यानी कई कलाकार होते हैं कि वो ये नहीं सुन सकते या सह सकते कि उन्होंने किसी की, किसी दूसरे कलाकार की नकल की है, लेकिन राज कपूर ने इस बात की परवाह किए बगैर Charlie Chaplin की कला को भारतीयकरण देते हुए उन्होंने वही पेश करने की कोशिश की और इस चीज़ की परवाह नहीं की कि कोई उन्हें ये कहे कि उन्होंने चैपलिन की, Charlie Chaplin की नकल की है। राज कपूर के आवारा और श्री 420 के पहले फिल्मी नायकों पर हंसने की और स्वयं नायकों को अपने पर हंसने की परंपरा नहीं थी। यानी पहले की जो फिल्में थी लोगों को उसमें हंसाने की परंपरा नहीं थी, या फिर लोग उन पर हंसे जो उन्होंने अपने व्यक्तित्व को उसमें पेश किया है फिल्म में या सिनेमा में। लोगों नायक के द्वारा या हीरो के द्वारा अपने ऊपर जनता को हंसाने की जो परंपरा थी वो नहीं थी। सिर्फ उस वक्त पर ऐसा Charlie Chaplin ही किया करते थे। और जब Charlie Chaplin ने इस तरीके से पूरी दुनिया में अपने व्यक्तित्व को पसार दिया या फिर प्रसिद्ध कर दिया, तब ये परंपरा तब से वहाँ से शुरू हो जाती है।
तो पहले फिल्मी नायकों में, नायकों पर हंसने की और स्वयं नायकों के अपने पर हंसने की परंपरा नहीं थी। उन्नीस सौ तिरपन और सत्तावन के बीच जब चैपलिन अपनी गैर ट्रैपनुमा अंतिम फ़िल्में बना रहे थे, तब राज कपूर चैपलिन का युवा अवतार ले रहे थे। फिर तो दिलीप कुमार, बाबुल, शबनम, कोहिनूर, लीडर, गोपी, फिर देवानंद ने नौ दो ग्यारह, फंटूश, तीन देवियाँ, फिर शम्मी कपूर और अमिताभ बच्चन ने अमर अकबर, एंथनी तथा श्रीदेवी तक किसी न किसी रूप में चैपलिन का कर्ज स्वीकार कर चुके हैं। यानी इस तरीके से जब भारतीय कलाकारों ने भी Charlie Chaplin की इस भूमिका को पसंद करते हुए उन्होंने भी फ़िल्मों में और सिनेमा में ऐसी भूमिका निभाना शुरू कर दिया था। बुढ़ापे में जब अर्जुन अपने दिवंगत मित्र कृष्ण की पत्नियों को डाकुओं से न बचा सके और हवा में तीर चलाते रहे तो यह दृश्य करुण और हास्यपादक दोनों था। किंतु महाभारत में सिर्फ़ उसकी त्रासद व्याख्या स्वीकार की गई। आज फ़िल्मों में किसी नायक को झाड़ुओं से पिटता भी दिखाया जा सकता है, लेकिन हर बार हमें चार्ली की ही ऐसी फजीहतें याद आती हैं। चार्ली की अधिकांश फ़िल्में भाषा का इस्तेमाल नहीं करती, इसलिए उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मानवीय होना पड़ा। सवाक चित्रपट पर कई बड़े बड़े कॉमेडियन हुए हैं, लेकिन वे चैपलिन की सार्वभौमिकता तक क्यों नहीं पहुँच पाए, इसकी पड़ताल अभी होने को है। चार्ली का चिर युवा होना या बच्चों से जैसा दिखना एक विशेषता तो है ही। सबसे बड़ी विशेषता शायद यह है कि वे किसी भी संस्कृति को विदेशी नहीं लगते। यानी उनके आसपास जो भी चीज़ें अड़ंगे, खलनायक, दुष्ट औरतें आदि रहते हैं, वे एक सतत विदेश या परदेश बन जाते हैं और चैपलिन हम बन जाते हैं। चार्ली के सारे संकटों में हमें यह भी लगता है कि यह मैं भी हो सकता हूँ, लेकिन मैं से ज़्यादा चार्ली हमें हम लगते हैं। यहाँ हम लगने का मतलब ये है कि चार्ली जब अपने कला को प्रकट करते हैं तो उनका विदेशी होना, उनकी भाषा का अलग होना या उनकी संस्कृति का अलग होना या उनके रहन सहन को का अलग होना, वो सब परे हो जाता है। और चार्ली जो है अपनी कला से ऐसा प्रदर्शन करते हैं कि वो ऐसा लगता है कि वो हम में से ही एक हैं और उनको प्रत्येक व्यक्ति Charlie Chaplin को अपने जैसा समझते हुए उनमें ही डूब जाता है। ये संभव है कि कुछ अर्थों में बस्टर कीटन Charlie Chaplin से बड़ी हास्य प्रतिभा हो, लेकिन कीटन हास्य का काफका हैं, जबकि चैपलिन प्रेमचंद्र के ज़्यादा नज़दीक हैं। एक होली का त्यौहार छोड़ दे तो भारतीय परंपरा में व्यक्ति के अपने पर हंसने, स्वयं को जानते बूझते हास्यास्पद बना डालने की परंपरा नहीं के बराबर है। गाँवों और लोक संस्कृति में तब भी वह शायद हो, नगर सभ्यता में तो वह थी ही नहीं। चैपलिन का भारत में महत्व यह है कि वह अंग्रेज़ों जैसे व्यक्तियों पर हंसने का अवसर देते हैं। चार्ली स्वयं पर सबसे ज़्यादा तब हंसता है जब वह स्वयं को गर्वोन्मत्त आत्मविश्वास से लबरेज, सफलता, सभ्यता, संस्कृति तथा सम, तथा समृद्धि की प्रतिमूर्ति दूसरों से ज़्यादा शक्तिशाली तथा श्रेष्ठ अपने वज्रादपि कठोर, कठोरानी तथा मृदुनि कुसुमादपि क्षण में दिखलाता है। यानी जब वो सुख के क्षण में होता है, तभी वो अपने आप पर हंसने की प्रक्रिया को दिखाता है अपने कौशल से। तो कि वह अंग्रेज़ों जैसे व्यक्तियों पर हंसने का अवसर देते हैं। तो इस तरीके से जो Charlie Chaplin है, वो हम जैसे इसी के लिए लगते हैं, क्योंकि वो हंसने की कई वजह और कई चीज़ों को अलग करते हुए, लोगों में घुल जाते हुए हंसने की वजहें देते हैं। यह तब समझिए कि कुछ ऐसा हुआ ही चाहता है कि ये सारी गरिमा सुई चूहे गुब्बारे जैसी फुस हो उठेगी। अपने जीवन के अधिकांश हिस्सों में हम चार्ली के टिली ही होते हैं, जिसके रोमांस हमेशा पंक्चर होते रहते हैं। हमारे महानतम क्षणों में कोई भी हमें चिढ़ाकर या लात मारकर भाग सकता है। अपने चरमतम शूरवीर क्षणों में हम कैलब्य और पलायन के शिकार हो सकते हैं। पलायन यानी किसी चीज़ को छोड़ देना के शिकार हो सकते हैं। कभी कभार लाचार होते हुए भी जीत सकते हैं। मूलतः हम सब चार्ली हैं, क्योंकि हम सुपरमैन नहीं हो सकते। सत्ता, शक्ति, बुद्धिमत्ता, प्रेम और पैसों के चरमोत्कर्षों में जब हम आईना देखते हैं तो चेहरा चेहरा जो है वो चार्ली चार्ली हो जाता है। चार्ली चार्ली यानी खुशनुमा हो जाता है। जिस तरीके से चार्ली जो आंतरिक रूप से जो इतना इमोशनल भा, भावों में डूबा हुआ एक व्यक्तित्व है, लेकिन बाहरी रूप से वो अपनी हर एक चीज़ों को परे करते हुए, लोगों में घुलते हुए अपने भावों को दिखाता है और लोगों को हंसाने का प्रयास करता है।